असलामू अलेकूम आज मैं आप लोगों के साथ चिकन मंदी की एक बहुती फेमस अरबिक रेसिपी शेर कर रही हूँ अगर आपको मेरे रेसिपी पसन आई तो मेरे चैनल कूप विट फेम को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन भी प्रेस कर दें तो चलिए ये मज़ेदार रेसिपी अब हम शुरू करते हैं मंदी बनाने से पहले हम मंदी का एक स्पाइस पाउडर ग्रॉइन करके रेडी रख लेते हैं सबसे पहले हम मिक्सर के जार में डालेंगे दो टीस्पून धनिया याने साबुद धनिया एक तीस्पून जीरा, दस लोंग, एक तीस्पून काली मिर्च, आधा तीस्पून सोंफ, चार दालचीनी के छोटे पीसस, आठ इलाइची, एक बड़ी इलाइची, जाइफल का एक छोटा सा पीस, जाइफल याने नटमेक इसे हम एक बारीक पाउडर की तरह पीस लेते हैं, मन्दी का स्पाइस पाउडर अब तयार है, पिसा हुआ स्पाइस पाउडर मैं इस बाउल में निकाल लेती हूँ बस एक टीस्पून जितना हम बचा लेंगे, क्योंकि बाद में हम इसे चावल में डालेंगे थोड़ा सा नमक डाल देते हैं एक टीस्पून पैपरिका पाउडर, अगर आपके पास पैपरिका पाउडर ना हो, तो आप लाल मिच पाउडर भी डाल सकते हैं दो टीस्पून निम्बू का जूस, आधा टीस्पून चाट मसाला, एक टीस्पून जिंजर पाउडर, याने अद्रक का पाउडर, जो सोंट होता है, उसे पीस के बनाते हैं सूखा हुआ अद्रक, यह आपको रेडिमेट मिल जाएगा नेक्स हम इसमें एक टीस्पून ओल्यू ओयल डाल देते हैं, ओल्यू ओयल याने जैतुन का टेल, अगर आपके पास यह ना हो, तो आप नॉर्मल विजिटेबुल ओयल भी डाल सकते हैं, या आप थोड़ा सा मिल्टेड बटर भी डाल सकते हैं मैंने तीन से चार चुटकी जाफरान याने सैफरान के स्ट्रैंड को पानी में भीगने के लिए रख दिया था, बस थोड़े से पानी में भीगने के लिए रख दे, इसे हम डाल देते हैं, बस आधा डालिए, आधा हम चामल में डालने के लिए रख लेते हैं, इसे फुल चिकन ले रही हूँ, चिकन के देखिए इस तरह से चार बडे-बडे पीसस कट करके रख लें, आप with skin भी ले सकते हैं या without skin भी ले सकते हैं, मैं यहाँ without skin इसलिए ले रही हूँ, क्योंकि इसमें मसाले अच्छा अंदर तक एंटर होते हैं, और इसके ऊपर देखिए इस तरह से gashes भी बना के रख लें, देखिए, इस तरह से cut कर लें, ताके मसाले इसके अंदर तक अच्छे से enter हो सकें, और ये अंदर तक भी अच्छा spicy बन जाएगा, ये जो spicy मसाला paste है, मैं इसके उपर अपलाई कर देती हूँ, इसे अच्छे से लगाएं, चिकन के पीसों को इस तरह से turn करके भी लगाएं, चिकन के उपर मैंने सभी मसाले अच्छे से लगा दिये हैं, देखिए, दो रो तरफ मैंने मसाले इसके उपर लगा दिये हैं, अब हम इसे दो घंटों के लिए रख देंगे, मैरिनेशन के लिए, अगर आप चाहें तो इसे पूरी राथ रेफ्रिजरेटर में भी रख सकते हैं, उस तरह से करने से चिकन और भी टेस्टी बन जाएगा, लेकिन मिनिमम आपको दो घंटों के लिए इसे मैरिनेट करना होगा, 500 ग्राइम बासमती चावल अच्छे से धोके, इसे हम पानी में भीगने के लिए रख देंगे, एक घंटे के लिए, देखिए, इसमें पानी इतना दालिए, कि आपकी, देखिए, इतनी फिंगर पानी में डिप हो जाए, मंदी बनाते वक्त हमेशा मंदी के चावल को आप मेजर करके रख लें, यहाँ पर मैंने आधा किलो यानि 500 ग्राइम चावल लिए है, इस ग्लैस से तीन ग्लैस, इसी तरह आप भी एक ग्लैस से मेजर करके रख लें, मंदी के चावल बनाते वक्त, यानि कुक करते वक्त हम बहुत ईजी हो जाएगा पानी को मेजर करने के लिए दो घंटे हो चुके हैं चिकन हमारा अच्छे से मैरिनेट हो गया है नेक्स्ट हम चिकन को अब स्टीम में गलाएंगे मंदी की यही खास्यत है कि हम चिकन को स्टीम में गलाते हैं इसके लिए हमें एक steamer का setup तयार करना होगा तो मैं एक vessel ले रही हूँ और हम इसमें पानी डाल देते हैं इसमें हम एक से तेर लीटर तक पानी डाल देते हैं नेक्स्ट हम इसके ऊपर एक चनी रख देते हैं चनी याने strainer इसे रखने के बाद हम इसके ऊपर चिकन के पीसस रख देते हैं इस तरह से चिकन के पीसस रखने के बाद हम इस पे लिट बन कर देते हैं और हाई फ्लेम पे इसे एक दस मिनिट के लिए पकाएंगे याने इसमें जो पानी है वो बॉइल होने तक हम इसे ऐसे ही पकाएंगे अब हम इसे 10 मिनिट के बाद ही ओपन करके देखेंगे फ्लेम को हाई पे रखिए 10 मिनिट हो चुके हैं हम यह लिड ओपन करके देख लेते हैं पानी हमारा अच्छे से पक रहा है और पानी में से जो स्टीम निकल रही है उसमें चिकन भी हमारा गल रहा है अब हम फ्लेम को लो पे रख देते हैं और चिकन को ऐसे ही लो फ्लेम पे आद़ घंटे के लिए हम गलाएंगे इस पे फिर से लिड बन कर देते हैं और इसे आदे घंटे के लिए रग दे इसे डिस्टर्ब ना करें आदा घंटा हो चुका है हम फिर से लिड ओपन करके देख लेते हैं चिकन के पीसोस देखिए इस स्टीम में अच्छे से पक रहे हैं अब हम चिकन के पीसोस का टर्न कर लेते हैं ऐसे ही करके सभी पीसोस में टर्न कर लेती हूँ टर्न करने के बाद इन्हें हम फिर से आधे घंटे के लिए रख देंगे पतने के लिए आप बीच में चेक करते रहें अगर आपका चिकन अच्छे से गल जाएगा तो फ्लेम बन कर दें मैं यहाँ पे चेक कर रही हूँ लेकिन हमारा चिकन अभी गला नहीं है यह अभी हाड है देखिया यह बहुत ही सक्त है अभी इसे हम फिर से आदे घंटे के लिए रख देते है अगर आपका चिकन जल्दी गल जाए तो इसे एक घंटे के लिए स्टीव में पकाने की जरूरत नहीं क्योंकि अलग-अलग चिकन अलग-अलग टाइम पर गलते है मेरा थोड़ा हाड है याने बहुत ही सक्त है इसलिए ज्यादा टाइम ले रहा है अगर आपका चिकन का साइज छोटा है तो जल्दी गल जाएगा इसलिए आप बीच में एक बाद चेक करिए अगर गल जाए तो फ्लेम बन कर दे आदा घंटा हो चुका है चिकन देखिए हमारा अच्छे से गल चुका है मैं आपको दिखा देती हूँ देखिए यहाँ पेपीस कितने आसानी से निकल रहा है देखिए अब हम फ्लेम बन कर देते हैं और इस रेसिपी के नेक्स स्ट्रेप की और हम बढ़ते हैं चिकन गलने के बाद इसमें जो पानी बचा है इसे आप फेकिए मत क्योंकि इसी पानी में हम चावल पकाएंगे तभी चावल में अच्छा टेस्ट आएगा पैन में हम 2 टेबल स्पून तेल गरम कर लेते हैं तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें स्टीम में पकेवे चिकन के पीसस डाल देते हैं इन सभी पीसस को डालने के बाद हम इन्हें इस तेल में शैलो फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्रेम पे हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं देखिए चिकन के पीसस कितने अच्छे से फ्राई हो रहे हैं इन्हें और थोड़ी देल फ्राइ करेंगे ए दो चिकन के पीसस देखी अच्छे से फ्राइ हो चुके हैं इसलिए मैंने इन्हें टर्न कर लिया है चिकन के पीसस हमारे देखी अच्छे से फ्राइ हो गए हैं अब मैं फ्लेम बन कर देती हूं और इन पीसस को हमें प्लेट में निकाल के रख लेते हैं पैन में हम दो टेबल स्पून तेल गरम कर लेते हैं मैंने थोड़े बादम काजु और किश्मिश को थोड़े से घी में हलका सा रोस्ट कर लिया है ये बाद में हमें गार्निशिंग के लिए काम आएगा तेल हमारा गरम हो चुका है मैं इसमें मीडिय कि बारी कटीवी प्यास दाल देते हैं इसका कलर गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हम प्राई कर लेते हैं प्यास हमारी गोल्डन ब्राउन हो चीकी है हम इसमें दोबारी कटीवी हरी मिश दाल देते हैं हरी मिश दालने के बाद इसे भी सौटे कर लेते हैं फ्लेम को हाई पर ह एंग फ्लेम को लो पे रखेते हैं DANE SPICE MIX फ्लेम को लैट नहीं तहएँ अट लोग तो पर दोलेते हैं सेथी मिक्स कर ले, यहां पर मैंने चावल ille glass लिये थे, तो हम इसमें 3 प्लस 3, यानिं 6 glasses, प्लस 1 glass या आधी glass extra डाल देंगे, थोड़े लोग double डालते हैं, थोडे लोग double डालके extra glass या आधी glass डालते हैं, मैं यहां 6 and half glass डाल रही हूं, हम इसमें पानी नहीं डालेंगे याने जो स्टॉक बचा था चिकन का चिकन स्टीम करते वक वेजल में हमने पानी रखा हुआ था वही पानी हम डालेंगे देखिए यह जो चिकन स्टॉक है चिकन को हम लोग जब स्टीम में बना रहे थे तब नीचे हमने पानी रखा तो वही है इसे में दाल देती हूँ यह six end of glasses है अगर आपके पास पानी कम हो याने यह जो स्टीम किया हुआ पानी अगर यह कम है तो आप नॉर्मल पानी भी तॉल सकते हैं फ्लेम को हाई पर रख दें और इसे पकने के लिए रख देते हैं जब यह पकना स्टार्ट हो जाए हम भीगने रखे हुए चावल दाल इन्हें मिक्स कर लें हाई फ्लेम पर हम चावल को अच्छे से पकने के लिए रख देते हैं चावल हमारे अच्छे से पक रहे हैं अब हम इसमें जो जाफरान दाला हुआ पानी है यह दाल देते हैं देखे हैं इसमें पानी अच्छे से सुख चुका है और थोड़ा सा ही बचा है अब हम फ्लेम को लो पर रख देते हैं और इसमें हम यह चिकन के पीसस भी रख देंगे एक बाउल में हम जलता हो कोईला रख देते हैं और इसमें थोड़ा सा भी दाल देते हैं जैसे ही स्मोक निकलेगी इस पर लीट बन कर देगा हैं और इसे इसे एक पंदरा मिनिट के लिए रख देते हैं दम पे पंदरा मिनिट हो चुके हैं मज़ेदार चिकन मंदी हमारी अब तयार है ये बॉल में निकाल लेती हूँ इसके चामल मैं आपको दिखा देती हूँ देखिए कितने खिले खिले बने हैं और बहुत ही ज्यादा टेस्ट भी बनी है चलिए अब हम इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं मंदी के चामल देखिए कितने अच्छे से खिले खिले लग रहे हैं और इसकी जो चट्नी है इसका वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है आप मेरे चैनल में सर्च करें या मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी शेयर कर दूँगी हम इसे फ्राइड अनियन्स के साथ गार्निश कर लेते हैं और थोड़े से बारी कटे वे धनिया के पते घी में तले हुए ड्राइफुट्स भी इसमें डाल देते हैं हम आफिर में हम इसके उपर फ्राइ किये हुए चिकन के पीसस रख देते हैं हमारी मज़िदार अरेबियन चिकन मंदी तैयार है देखने में ही देखिए कितने खुबसुरत लग रही है खाएंगे तो मज़ा आ जाएगा कॉमेंट्स में ज़रूर शेयर करें आपको मेरी आज किये मंदी की रेसिपी कैसी लगी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर करना ना भूलें अस्सलाम अलेकूम